हे गाइस देखो IPO IPO होता है क्या है कि जब नई कंपनी आती है तो वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो, आपको अलॉटमेंट देखने को मिलेगा। फिर वहाँ पर आपको जब IPO आता है तो बड़ा बड़ा बेनिफिट भी देखने को मिलता है। ये कंपनी के ऊपर डिपेंड होता है। मिनिमम आप थर्टी परसेंट ले लो, मैक्सिमम आप फिफ्टी या हंड्रेड परसेंट तक का भी ले लो, कोई दिक्कत की बात नहीं, चलता है, ठीक है। IPO में काफ़ी अच्छा गेन देखने को मिलता है। लेकिन लेकिन अगर IPO ख़राब हुआ, अगर IPO ख़राब हुआ तो बहुत ज़्यादा नुकसान देखने को भी मिलता है। देखो अब कोई भी कंपनी अगर लिस्ट होता है Market में तो सबसे पहले सेबी से परमिशन लिया जाता है, सब कुछ ठीक है, उसके बाद जो है सेबी की तरफ से अलाउ किया जाता है। लेकिन आजकल के डेट में हो क्या रहा है कि मतलब कोई कंपनी सौ रुपया की, सौ रुपये का IPO ला रहा है, लेकिन उसका वर्थ मैं आपको बता दूं कि मतलब थर्टी रुपीज़ भी नहीं है, थर्टी रुपीज़ भी नहीं है, लेकिन वो सौ रुपये का IPO ला रहा है और सेबी इस चीज़ के लिए भी अलाउ कर दे रहा है। तो मैं आपको बोलूँगा यहाँ पर ज़रूर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। होगा, होता क्या है कि देखो अगर IPO आता है तो मान लेते हैं कि आ, सारे पब्लिक जितने होते हैं, रिटेल निवेशक होते हैं, छोटे बड़े सभी लोग होते हैं, मतलब सब लोग खरीदना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है, सभी लोग खरीदना स्टार्ट कर देते हैं, तो नुकसान तो सबको होता है ना। बहुत सारे IPO में क्या होता है कि प्रमोटर्स खुद अपने पास हिस्सेदारी रखेंगे नहीं, सारा पब्लिक को दे देंगे, सारा मोर देन नाइन्टी परसेंट हिस्सेदारी पब्लिक को दे देंगे। तो भाई कंपनी तुम्हारी है और सारा हिस्सेदारी तुम पब्लिक को दे रहे हो, तो भाई प्रमोटर्स कौन है, स्टेक होल्डर कौन है, पता होना चाहिए ना, है कि नहीं। तो और कंपनी भी ख़राब होती है तो नुकसान किसको होता है, पब्लिक को। तो इस चीज़ के लिए सेबी को देखना चाहिए कि अगर ये कंपनी सौ रुपये में IPO ला रही है जिसका वर्थ थर्टी रुपीज़ भी नहीं है, तो इसको अलाउ नहीं करना चाहिए सौ रुपये के लिए, नहीं करना चाहिए। एटलीस्ट फोर्टी रुपीज़ करेगी चलेगा, फिफ्टी रुपीज़ करेगी चलेगा। हालांकि ये कोई प्रीमियम नहीं देने वाली है। देखो सौ रुपये का आता है IPO तो लोग सोचते हैं कि भाई प्रीमियम दो सौ रुपये तक तो चला ही जाएगा, शेयर मिल जाएगा, कम से कम तो पचास या सौ परसेंट का बेनिफिट मिल जाएगा। लेकिन आपने एक्सपेक्ट ये किया और शेयर का प्राइस आ गया यहाँ पर थर्टी रुपीज़ पे। अब बताओ क्या हुआ। हालांकि इंडिया में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए जा रहे हैं, वह इंडिया में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जा रहा है, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ करप्शन होगा और सबसे ज़्यादा जो किसी का बड़ा हाथ होगा तो वो सेबी का ही होगा। मुझे लगता है कि इसको भी कुछ ना कुछ बिरयानी खाने को मिल ही रहा होगा, तभी जो है रिटेल निवेशकों को भी नुकसान देखने को मिला। सेबी का मतलब क्या है कि रिटेल इन्वेस्टर्स को बचाना है, प्रोटेक्ट करना है किसी भी तरीके से। यहाँ पर देख लीजिए, world's worst for large IPO यहाँ पर देखने को मिला। मतलब वर्ल्ड रिकॉर्ड भी ये लोग बना रहे हैं, बहुत वर्स्ट, मतलब बहुत मतलब अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं ये लोग, देख लो। और भाई ये जो ये जो वर्ल्ड रिकॉर्ड बना रहा है ये इंडिया में ही है, तो सेबी क्या कर रहा है भाई यहाँ पर बैठे बैठे, ध्यान तो देना चाहिए, क्योंकि सेबी क्या करता है कि जो गलत कर रहे हैं उनको निकालना है Market से और रिटेल इन्वेस्टर्स को बचाना है। लेकिन यहाँ पर ऐसी कंपनी को अप्रूवल दिया जा रहा है IPO लाने के लिए, Market में उनको लिस्ट किया जा रहा है, उनको पता है कि Market में लिस्ट किया जाएगा, तो हालांकि एक घर में जो पोछा मारने वाला इंसान होता है, पानी पूरी वाला इंसान होता है, कपड़ा बेचने वाला इंसान होता है, फुटपाथ में प्लेट में खाने वाला इंसान होता है, वो भी ये शेयर खरीद सकता है, उसको भी तो नुकसान होगा ना, होगा कि नहीं होगा। इतने जो छोटे छोटे लोग हैं इनके बारे में सेबी ने कभी सोचा नहीं सोचा। कभी उन्होंने सोचा कि रिटेल इन्वेस्टर उनका जो हार्ड अर्न मनी होगा कितना नुकसान होगा। यहाँ पर इस ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है, मतलब इनको एक परसेंट भी मतलब मुझे लगता है कि इन्होंने ध्यान दिया ही नहीं होगा।
पेटीएम 75 परसेंट, वो भी IPO आते आते। भाई अगर 20, 30, 40, 50 परसेंट भी गिरावट होता है चलो ओके है, IPO आते ही पचहत्तर परसेंट का गिरावट है। और मुझे इसको देखो ये सेवेंटी फाइव परसेंट गिर जाए या एटी परसेंट गिर जाए, इससे कोई टेंशन वाली बात नहीं है। देखो कोई दिक्कत नहीं है, चलता है, गिरावट होता है। लेकिन प्रॉब्लम किस बात से है कि इतना गिरावट होने के बावजूद भी 28,000 करोड़ Market कैप है इसका। मतलब होता क्या है, कोई स्टॉक अगर 70 परसेंट या 80 परसेंट गिर जाता तो यहाँ पर आपको मल्टी मल्टीप्लाई रिटर्न मिल जाता, मतलब स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। लेकिन ये स्टॉक में आपको अच्छी कभी भी तेज़ी नहीं देखने को मिलने वाली। 28,000 करोड़ का है ये आज भी, मतलब आज भी ये रिस्की ही है, बिल्कुल रिस्की है, बिल्कुल रिस्की है। तो इतना गिरावट हो चुका है, तो मुझे लगता है कि सेबी को यहाँ पर देखना चाहिए। सेबी की तरफ से एक बार ऑडिट करने के लिए भेजा गया था पेटीएम को। हालांकि पेटीएम की तरफ से एक चीज़ अच्छा किया गया है, बैलेंस शीट। बैलेंस शीट पे ध्यान दिया गया है। यहाँ पर क्या ध्यान क्या ध्यान दिया गया है यहाँ पर बैलेंस शीट में, ये जो एनुअली हम देखते हैं एक साल का, तो बैलेंस शीट में दो चीज़ होगी, टोटल लाइबिलिटी आपको बताया जाएगा, टोटल असेट आपको बताया जाएगा, दोनों चीज़ें यहाँ पर होगा। तो यहाँ पर क्या है, ये जो ब्लू कलर में आपको दिख रहा है ये कंपनी का असेट है, और ये जो थोड़ा येलो टाइप का दिख रहा है ये कंपनी का लाइबिलिटी है। तो कंपनी का असेट 2019 से बढ़ा है, हालांकि जो लाइबिलिटी है उसको कंट्रोल में किया गया है। हालांकि लाइबिलिटी पहले से थोड़ा बढ़ा है, लाइबिलिटी बढ़ा है, लेकिन उससे ज़्यादा असेट इंक्रीज हुआ है। तो ये क्या हुआ कि लाइबिलिटी ऑटोमेटिक कम हो गया, मतलब कंपनी ने लाइबिलिटी को कम किया है। यहाँ पर अगर वैसे नहीं समझ में आया तो यहाँ पर देख सकते हो टोटल असेट 96% इंक्रीज हुआ है, मतलब ज़्यादा, और टोटल लाइबिलिटी भी इंक्रीज हुआ लेकिन केवल 46%, मतलब कंपनी ने, ने आ, अपना जो थोड़ा बहुत डेट था उसको डिक्रीज़ किया, जो कि कंपनी के लिए एक पॉजिटिव चीज़ है। क्योंकि बहुत ज़्यादा लाइबिलिटी होने का मतलब है कि कंपनी सबसे पहले तो मतलब अपने इंटरेस्ट वगैरह में ही फंस जाएगी और कुछ अच्छा काम नहीं कर पाएगी। आजकल की डेट में पेटीएम बहुत सारे नए बिजनेसेस में भी इन्वॉल्व हो रहा है, जैसे डीमेट अकाउंट खोलना, अगर आप चाहो तो डीमेट अकाउंट भी खोल सकते हो पेटीएम में, म्यूचुअल फंड वगैरह खरीदना और पेमेंट वगैरह, ये सारी चीज़ें तो उनके पास चलता ही रहता है। मतलब ये बहुत सारे ऐसे नए बिजनेसेस हैं जहाँ पर ये मतलब आ, काम करने की कोशिश कर रहे हैं। और ऊपर से क्या हुआ कि भाई इनके पास कंपटीशन भी बहुत आ गया। हालांकि देखो पेटीएम जो काम कर रही है ना वो बहुत ही अच्छा है, मतलब ये गलत नहीं है, मतलब अच्छा है, लेकिन प्रॉब्लम क्या हुआ ना कि भाई बहुत सारे मतलब कॉम्पिटिटर आ गए, कॉम्पिटिटर। आप देखोगे यहाँ पर तो टाटा के भी बहुत सारे ऐप है जहाँ पर आप पेमेंट कर सकते हो, अमेज़ोन पे ला दिया गया है अपने तरफ से, और व्हाट्सएप पे, फेसबुक भी आ चुका है भाई इस चीज़ में, और बाकी तो बहुत सारे आपने देखा होगा कि पे करने के लिए ऑप्शन होते हैं हमारे पास। तो ये क्या ना बहुत सारे कॉम्पिटिशन आ गया, पहले टाटा की तरफ से नहीं था, ना ही अमेज़ोन की तरफ से था।
बहुत कम था। लेकिन क्या हुआ कि अब क्या है कि इतने सारे मतलब ऑप्शंस आ चुके हैं कि भाई मतलब ये था, कहाँ था कि इनके पास पहले हंड्रेड सब्सक्राइबर थे, अब हंड्रेड में से इनके पास केवल जो थर्टी ही बचे हैं। तो इनका जो सब्सक्राइबर है बहुत ज़्यादा घटते जा रहे हैं। सब्सक्राइबर का मतलब सब्सक्राइबर का मतलब भाई इनके जो प्रोडक्ट खरीदने वाले सौ लोग रहते थे, अब इनके पास केवल तीस लोग ही हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा बेटर फैसिलिटी कोई और दे रहा करके, बस यही है करके। इस वजह से क्या हुआ कि Market में कंपटीशन बढ़ गया। अगर मान लेते रिलायंस ने अनाउंस कर दिया कि हम भी डिजिटल पेमेंट में पूरी तरीके से अपना Market को ले जाने वाले हैं, तो पेटीएम का शेयर का प्राइस में देखेगा कि ट्वेंटी परसेंट तक का गिरावट देखने को मिल जाएगा। ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट के स्पीड से गिरावट देखने को मिलेगा, क्योंकि आप, आपको पता ही है कि जियो कैसे आया था, थ्री मंथ तक फ्री, उसके बाद वो Market को डोमिनेट कर लिया। तो थ्री मंथ के अंदर कोई भी बिजनेस जो है अपना दम तोड़ देती है, ठीक है। तो तीन महीने तक अगर पेटीएम पूरी तरीके से लॉस में जाएगा, इवन वन रुपीज़ भी ये अर्न नहीं करेगा, तो समझो कि गया। फिर क्या होगा कि रिलायंस बोलेगा फिर अपना अपना प्राइस, वो भी अपना प्राइस इंक्रीज करना स्टार्ट करेगा। तो वो उस तरीके से क्या कर सकता है कि उसके पास काउ मिल्क है, कैश, कैश बोलते हैं उसको। और जब तक प्रमोटर्स नहीं खरीदेंगे अपनी हिस्सेदारी, याद रखिएगा कि जब तक प्रमोटर्स नहीं खरीदने वाले तब तक मैं भी नहीं खरीदूंगा। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको खरीदने के लिए, जब तक प्रमोटर्स खुद नहीं खरीदेंगे तो मैं भी नहीं खरीदूंगा। हालांकि हाँ एक प्रोफेशनल वे में चला, लेकिन फिर भी नहीं भाई, जब तक प्रमोटर्स, देखो प्रमोटर्स किस लिए काम करता है कंपनी में, प्रॉफिट के लिए, है कि नहीं। आप अंबानी को बोल दो कि आप रिलायंस इंडस्ट्री को चलाओ, लेकिन मैं आपको और आपके फैमिली को एक रुपया भी प्रॉफिट नहीं दूंगा, सारा पब्लिक में बांट दो, ध्यान ही नहीं दे, ध्यान ही नहीं दिया जाएगा उस कंपनी पे, ज़्यादा लॉस मेकिंग हो जाएगा। उसी तरीके से रिलायंस ज़्यादा फोकस क्यों करती है, क्योंकि 48% स्टेक अंबानी के हाथ में है और 2% जो स्टेक है उनका कुछ मैनेजमेंट या आजू बाजू जो कुछ है प्रमोटर्स उनके पास है, तो 50% स्टेक उनके पास है, इस वजह से वो अपने 100% दे रहे हैं। आप किसी को बोलो कि भाई सुबह से शाम तक काम करो, ठीक है, आप उनको बोलो कि सुबह से शाम तक आप काम करो, सुबह से शाम तक, लेकिन मैं आपको एक रुपया भी पे नहीं करूँगा, कोई काम करेगा क्या? नहीं करेगा। उसी तरीके से पेटीएम का जो मैनेजमेंट है, पेटीएम में काम कर रहे हैं तो क्या प्रॉफिट नहीं चाहते? चाहते हैं। तो भाई जब चाहते हैं तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी पहले बढ़ेगी, तब आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा। यहाँ पर आज के रेट में भी यहाँ पर जो इसका बुक वैल्यू बताया जाता है, बुक वैल्यू बताया जाता वो केवल टू हंड्रेड रुपीज़ का बताया जाता और स्टॉक आज के रेट में भी फोर हंड्रेड के लोवेस्ट में जा रहा है स्टॉक। इससे क्या पता चलता है कि स्टॉक में अभी भी वीकनेस देखने को मिल सकता है। चीज़ों को समझिए फिर खरीदेगा, ठीक है। ऐसे अगर कोई चीज़ भी खरीदते हो तो नुकसान ज़्यादा तगड़ा हो सकता है। तो ऐसे बहुत सारे वर्ल्ड रिकॉर्ड बनते रहते हैं। और अगर स्टॉक Market में नए हो तो अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।